दोस्तों आज के इस क्लास में आप सब लोग का स्वागत है। आज हम यहाँ पे बात करेंगे इंग्लिश 100 मार्क्स के बारे में और इंग्लिश 100 मार्क्स का यहाँ पे अगला चैप्टर हम देख रहे हैं, ठीक है। पोएट्री सेक्शन का यहाँ पे चैप्टर देख रहे हैं जिसका नाम है macavity the mystery cat. इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे से देखेंगे, इसके समरी को, बेसिकली इसके सारांश को अच्छे से हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे जो आपको समरी बताएंगे, एक तरफ इंग्लिश लिखा रहेगा, दूसरे तरफ हिंदी लिखा रहेगा, ताकि आपको समझने में स्पेशली कोई दिक्कत नहीं हो। इंग्लिश से जो डर रहता है ऑब्वियसली आप देखते होंगे, इसी तरीके से अभी हम सारे चैप्टर्स को पढ़ाते आए हैं। और इस चैप्टर के लिए मतलब हम थोड़ा सा लेट क्या किए, सब लोग तो हल्ला मचा दिए कि भैया थोड़ा सा जल्दी वीडियो लाइए। चलो ठीक है, इतना ज़्यादा लोग बोल रहे हैं, चलो अब स्टार्ट कर दिए फिर आगे, ठीक है। इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, अगला चैप्टर भी जल्दी जल्दी अब आ जाएगी और इस पूरे अपना पोएट्री सेक्शन भी कंप्लीट हो जाएगी। जैसे कि पता होगा प्रो सेक्शन ऑलरेडी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो जो लोग नहीं देखे होंगे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, हिंदी का सॉरी इंग्लिश का अच्छे से वीडियो सारा चीज़ दिया गया है, जाके आराम से पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं, macavity the mystery cat, ठीक है। चलो इस चैप्टर को अच्छे से देखते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि इस चैप्टर को लिखे कौन है, ठीक है। थोड़ा सा राइटर के बारे में जान लेते हैं क्योंकि राइटर से बोर्ड एग्जाम में प्रश्न रहती है। उसके बाद सारांश को देखेंगे। सारांश ऑलमोस्ट 5 मार्क्स का पूछा जाता है समरी, ठीक है, उसको भी अच्छे से आपको बताएंगे, ठीक। चलो तो यहाँ पे देखो सबसे पहले, ठीक है, सबसे पहले अपने पास यहाँ पे चैप्टर क्या है, macavity the mystery cat, ठीक है। मतलब एक मैकाविटी जो है, एक, एक बिल्ली जो है, इस ये क्या है, एक क्या है, मैकाविटी जो है एक मिस्ट्री कैट है, मतलब एक रहस्यमयी बिल्ली है, ठीक है, एक रहस्यमयी बिल्ली है या बिल्ला है, ठीक है। तो ये है, ठीक है। अब देखो इसके राइटर कौन आते हैं, इसके राइटर अपने ये है, ठीक है, राइटर ये है, और इनका नाम क्या है, इनका नाम है टी एस इलियट जी, ठीक है। टी एस इलियट जी, इन्होंने ही क्या लिखे हैं, ये macavity the mystery cat इसको लिखे हैं, ठीक है। टी एस इलियट जी के द्वारा लिखा गया है, यानी writer Macavity the mystery cat का कौन हो जाते हैं, टी एस इलियट जी। इनका जन्म कब होता है, 26 सितंबर 1888 को, ठीक है। अ, 26 सितंबर 1888 को यूनाइटेड स्टेट में इनका जन्म होता है, यूएस में, ठीक है, यूएस में इनका जन्म होता है, यानी अमेरिका में, ठीक है, यूएस में अमेरिका में इनका जन्म होता है। इनका निधन कब का, कहाँ होता है, कब होता है, तो, अ, 4 जनवरी 1965 को लंदन में इनका निधन होता है, लंदन यानी इंग्लैंड में, ठीक है, यानी यूके में, ठीक है, तो इनका निधन होता है। क्लियर। अब देखिए इनका पूरा नाम जो है, इनका पूरा नाम जो है क्या है, अ, थॉमस स्टर्न्स, अ, इलियट है, ठीक है, अ, टी एस इलियट का पूरा नाम है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में कभी नहीं पूछा गया है और ऑलमोस्ट नहीं ही पूछा जाएगा, ठीक है। लेकिन बुक में दिया हुआ है, that's why हम यहाँ पे भी आपको दे चुके हैं कि मतलब आपको, अ, ऐसा ना हो कि बाई चांस बिहार बोर्ड कहे भाई साहब चलो आज कुछ तूफानी करते हैं, ये क्वेश्चन डालते हैं एग्जाम में, तो फिर उस समय भी आप कहोगे हम तो वो तूफानी जो तुम करने चले हो वो तो करके बैठे हैं, आराम से लिख दोगे एग्जाम में, है ना। चलो तो यहाँ पे ये हो गई। अब चलो यहाँ पे आ, हम लोग इसके सारांश को जानते हैं, macavity the mystery cat. अच्छे से थोड़ा सा आप ध्यान लगा के प्यार से थोड़ा सा समझिएगा, हमने भी इसमें बहुत मेहनत किया है, देखा है, और अभी हम आपको पूरे मेहनत पूरे अच्छे से हम आपको बताएंगे, प्यार से समझाएंगे, जरा सा ऐसे ही समझिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Macavity the mystery cat was written by T S Eliot. Simple सी बात है, कैसे लिखा हुआ है, Macavity the mystery cat was written by T S Eliot. Macavity the mystery cat जो है टी एस इलियट जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। आगे देखिए, he was born in USA but eventually he settled in England. मतलब अ, उनका जन्म जो हुआ था कहाँ हुआ था, यूएसए में हुआ था, अमेरिका में हुआ था, बट लेकिन, अ, इवेंचुअली, लेकिन क्या हुआ, लेकिन अंततः ही सेटल्ड इन इंग्लैंड, और बाद में वो कहाँ बस गए, इंग्लैंड में बस गए। देखिए उनका जन्म यूएसए में हुआ था लेकिन बाद में वो इंग्लैंड में बस गए, ठीक है, यूके चले गए। Uh, he was a, uh, classist, uh, classist in, uh, literature, Anglo Catholic in religion and a royalist in politics, ठीक है। uh, वह एक जाने माने क्या थे, साहित्यकार थे, क्लासिस्ट इन लिटरेचर, बहुत ही जाने माने, uh, साहित्यकार थे, एंग्लो कैथोलिस्ट थे, और, uh, और साथ ही साथ ये जो है राजनीति में भी उनकी बहुत अच्छी पकड़ थी, ठीक है। ये टी एस इलियट जी के बारे में कहोगे भैया सारांश आप बता रहे थे चैप्टर का, तो देखो सारांश जब आप लिखोगे ना उससे पहले आपको राइटर के बारे में लिख देना है, समरी, अ, में राइटर के बारे में लिख दोगे स्टार्टिंग में, और तब चैप्टर के बारे में लिखोगे, ज़्यादा मार्क्स मिलेगा। He was awarded the Nobel Prize for literature in 1948, और उन्हें जो है 1948 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किसको? टी एस इलियट साहब को। चलिए आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे है, he was also a, uh, distinguished, uh, critics and, critic and, uh, dramatist. वह जो है एक बहुत ही, uh, बहुत ही बोल सकते हैं विशिष्ट, डिस्टिंग्विश्ड टाइप के वो क्या थे, uh, आलोचक थे, क्रिटिक, uh, क्रिटिक्स वो करते थे, और साथ ही साथ वो एक नाटककार भी थे, ठीक है, बहुत ही विशिष्ट प्रकार का। He well, uh, known his well known poem are the Waste Land, uh, Ash Wednesday, uh, उसके बाद है एंड फोर क्वार्टर्स, क्वार्टेस्ट, ठीक है। तो उनकी बहुत ही प्रमुख जो है रचनाएं में से रचना जो है, उनकी कविता जो है वो है the, uh, the Waste Land, Ash Wednesday and, uh, four quarters, quarters, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आगे कैसे लिखना है, आगे लिखना है the poet compose, The poet composed this poem about cat. The poet composed in this poem, ठीक है, यहाँ पे इन लगा देना। The poet composed in this poem about cat. कवि इस कविता में बिल्ली के बारे में चर्चा करते हैं, लिखते हैं, ठीक है। He tells that Macavity is so clever. वो कहते हैं कि मैकाविटी जो है बहुत ही चालाक है, बहुत ही ज़्यादा क्लेवर है, ठीक है। टी एस इलियट जी कहते हैं ही इज़ वेरी टॉल, वह जो है बहुत ही लंबा है, एंड थीन, और बहुत ही पतला है, वो बहुत ही लंबा है और बहुत ही पतला है बिल्ली जो है। The cat say, sorry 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 the poet says that when it does crime he never stays there, ठीक है। uh, मतलब कवि कहते हैं कि uh, जब वो कोई भी क्राइम करता है, जब वो कोई अपराध करता है, तो वो वहाँ पे रहता नहीं है, वहाँ से चला जाता है। कहोगे भैया कौन रहता है? कोई भी अपराध करेगा, क्राइम करेगा, वो वहाँ पे बैठा रहेगा कि आओ भैया हमने वो अपराध किया, हमने वो क्राइम किया, आ जाओ मुझे पकड़ लो, ठीक है। कौन कहता है? तो वैसा ही बिल्ली है, मतलब वो क्या करता है, वो हर हमेशा क्राइम करता है और वहाँ से वो वहाँ वो कभी नहीं रुकता। ही चीट्स एवरीवन, ठीक है, वो हर किसी को धोखा देता है, चीट करता है, ठीक है। But never leaves anything back, लेकिन कोई भी सबूत वहाँ पे नहीं छोड़ता है, ठीक है, लेकिन कभी भी कुछ भी नहीं छोड़ता, मतलब कोई भी वो सबूत नहीं छोड़ता, अपनी निशानी नहीं छोड़ता, है ना। तो ये चीज़ है uh, उस बिल्ली के बारे में, उस कैट के बारे में। आगे देखिए, आगे क्या लिखे हैं। He is not like other cat, वह और बिल्ली की तरह नहीं है। ये मैकाविटी जो है वो और बिल्ली की तरह नहीं है। He is a smart cat, ही वह जो है एक स्मार्ट कैट है। And he always does mysterious things, और वो हर हमेशा कुछ ना कुछ रहस्यमयी चीज़ों को करता है। तो मतलब वह बिल्ली जो है एक चतुर बिल्ली है और वह हर हमेशा रहस्यमय चीज़ों को करते रहता है। ही ऑलवेज मैक्स मिस्टेक्स, वो हर हमेशा गलतियां करता है। वो बिल्ली जो है मैकविटी, वो हर समय गलतियां करते रहता है। एंड क्राइम, uh, और हर हमेशा अपराध करते रहता है। बट लेकिन नेवर बी प्रेजेंटेड there, लेकिन कभी वहाँ पे रहता नहीं है। हर हमेशा गलती करेगा, हर हमेशा अपराध करेगा, लेकिन वो कभी भी वहाँ पे नहीं रुकेगा। He attract even the poet from his personality and cleverness, वह कवि को भी आकर्षित कर लिया अपना पर्सनालिटी, मतलब अपना जो है उसका व्यक्तित्व और जो भी क्लेवरनेस था, मतलब जो भी चतुराई थी उसमें, इसके कारण जो है कवि को भी अपनी ओर आकर्षित वो कर लिया। मतलब उसमें उसमें अंदर जो गुण थी ना, उस गुण को यहाँ पे कवि उसके प्रति वो आकर्षित हो रहे थे, ठीक है। No other cat is like Macavity, कोई और बिल्ली मैकाविटी की तरह नहीं है। तो यहाँ पे कवि ऐसे बताते हैं और uh, सारांश में आपको कुछ इस तरीके से लिखना है। आगे देखिए क्या लिखना है। The poet name that cat is Napoleon of crime. कवि उस बिल्ली को अपराध uh, का नेपोलियन कहते थे, ठीक है। क्या कहते थे? नेपोलियन ऑफ कैट क्राइम, ठीक है। तो कवि कहते थे उसे नेपोलियन ऑफ कैट, ठीक है, अपराध का नेपोलियन उसे कहा करते थे। तो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा macavity the mystery cat का सारांश। अब चलिए हम अपने तरीके से, अपने अंदाज में, अपने भाषा में आपको समझाते हैं, ठीक है, और आपको बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो अपने लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं macavity the mystery cat, ठीक है, macavity the mystery cat हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्लियर। अब देखो यहाँ पे इसको लिखे कौन है, सबसे पहले बात करें, इसको लिखे हैं टी एस इलियट जी, ठीक है। टी एस इलियट जी का जन्म कहाँ पे होता है, यूएसए में होता है, पता है, ठीक है, यूएसए में होता है। कब होता है, 26 सितंबर 1888 को इनका जन्म होता है। लेकिन ये इवेंचुअली क्या होता है, ये यूके चले जाते हैं, ठीक है, इंग्लैंड चले जाते हैं। और इनका जो निधन होता है 4 जनवरी 1965 में लंदन इंग्लैंड में होता है, है ना। वो जन्म तो लिए थे अमेरिका में, लेकिन वो बाद में चले गए थे इंग्लैंड, ठीक है, वहीं पे उनका निधन भी हुआ था, ठीक है। अब देखिए ये इस चैप्टर में बात करते हैं एक बिल्ली के बारे में जो कि रहस्यमयी चीज़ों को हर हमेशा करते रहता है, अपराध करते रहता है, बहुत ही शरारती बिल्ली है, ठीक है। हर किसी से छिप के बच के वो एकदम क्राइम करते रहता है, लेकिन कभी वहाँ रहता नहीं है। तो यहाँ पे कवि उस बिल्ली के बारे में चर्चा करते हैं। यहाँ पे वो कहते हैं ये जो बिल्ली है वो तो लंबा है और साथ ही साथ पतला है, थिन है, ठीक है। बिल्ली लंबा है साथ ही साथ वो पतला है, ठीक है। और जो है उसके बारे में और लिखते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा चालाक है, हर हर हमेशा वो कुछ ना कुछ क्राइम करता है, कुछ ना कुछ वो अपराध करता है, लेकिन वो कभी वहाँ पे रहता नहीं है, ठीक है। और वो जो जब अपराध करता है तो वहाँ से वो चला तो जाता है, साथ ही साथ वहाँ पे कोई सबूत भी नहीं छोड़ता है, है ना। चोर कभी ना कोई ना कोई अपना सबूत ज़रूर छोड़ता है, लेकिन यहाँ पे ये बिल्ली जो है ना, ये मैकाविटी, ये कभी अपना सबूत नहीं छोड़ता है, ठीक है। उसके बाद कभी इसके बारे में कहते हैं कि वो और बिल्ली की तरह नहीं है, वो सबसे अलग है। ये ये हर हमेशा आ, मतलब कुछ ना कुछ रहस्यमयी चीज़ों को करते ही रहता है, इतना ये चतुर है, कुछ ना कुछ ये हर हमेशा खुरापाती दिमाग लगाते रहता है, कभी ये शांत नहीं बैठता है। लोग सोचते हैं इसको सोया हुआ है, तब भी ये आधा जगा हुआ रहता है, <coughs> ठीक है। वह हर हमेशा गलती करता है, अपराध करता है, लेकिन वहाँ पे रहता नहीं है, ठीक है। हर हमेशा वहाँ से भाग जाता है और उस वो उसका व्यक्तित्व ऐसा है, ठीक है, उसके अंदर जो चतुराई है उस चीज़ को लेके कभी भी उसके प्रति आकर्षित हैं, ठीक है। और मैकाविटी मतलब और बिल्ली की तरह नहीं है, और उसे तो मतलब आ, सिंपल सी बात है, नेपोलियन ऑफ क्राइम का दर्जा यहाँ पे कभी दिए हैं, ठीक है, नेपोलियन ऑफ क्राइम का दर्जा यहाँ पे इसको दिए हैं कभी, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे चैप्टर है, उस बिल्ली के बारे में बहुत ही अच्छे से यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हमें लगता है कि आपको अब इस चैप्टर में कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से आप बहुत सारे क्वेश्चंस को भी बना सकते हैं। और जो समरी आपके एग्जाम में लिखने को बोला जाएगा तो मेरे ख्याल से आप इतने अच्छे से लिखेंगे, आपको फाइव में फाइव मार्क्स ज़रूर से मिलेगी, ठीक है। तो आपको क्या लिखनी है, सिर्फ इंग्लिश वाला साइड लिखना है, ठीक है। हिंदी तो बस हम आपको समझाने के लिए दिए थे, ठीक।
तो ये है। बाकी जो है देखो इंग्लिश का अगर अच्छे से क्लास करना चाहते हो, सिंपल सी बात है, आपको EducationBaba ऐप डाउनलोड करनी है और वहाँ से आपको कोर्स मिल जाएगी कंप्लीट, अ, इंग्लिश का कोर्स। आराम से आप वहाँ से अपनी तैयारी कर सकते हैं। आप, अ, विशेष जानकारी के लिए EducationBaba ऐप डाउनलोड करिए या इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, ठीक है। वहाँ से आप आराम से कोर्स ज्वाइन कर लेंगे, आपको पूरे पढ़ाई प्रॉपर मिल जाएगी। और, अ, जहाँ तक बात करें तो ऑब्वियसली बहुत सारा चैप्टर्स कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो मतलब आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो आप लोग जाइए आराम से एक एक करके चैप्टर्स को कंप्लीट करते चलिए, शुरू से आप देखिएगा। और हम ये मानते हैं कि अगर आप अपना, अ, मतलब सिंपल सी बात है, अ, 15 मिनट 20 मिनट आप अगर एक एक क्लास पे देते हैं, हमारा ऑलमोस्ट जो समरी का वीडियो है 15 मिनट 20 मिनट का ही होता है, ठीक है, क्योंकि उसको लेंदी करने का और कोई मतलब ही नहीं है। जो, अ, ये क्लासेस है ये हम इस अकॉर्डिंग दिए हैं कि आप शॉर्ट समय में भी, शॉर्ट टाइम में भी आप इतना अच्छे से रिवीजन कर लो कि आपको और कोई वीडियोस देखने की ज़रूरत ना हो, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, 15-20 मिनट का वीडियो होता है हर चैप्टर का, आप आराम से बैठोगे, शुरू से अच्छे से, अ, कम ही समय में अच्छे से कम ही दिन में देख सकते हैं सारे लेक्चर्स को, ठीक है। तो जाइए चैप्टर 1 से स्टार्ट करिए, Indian civilisation culture by EducationBaba लिखिएगा, हमारा वीडियो आ जाएगा। और पहला चैप्टर से देखना स्टार्ट करिए और अच्छे से सब कुछ देखिए। अ, प्रोज तो पूरा पढ़ा दिए हैं, उसके बाद पोइट्री सेक्शन में भी शुरू कर दिए थे, sweetest love I do not go वो भी पढ़ाए हैं, ठीक है। तो वहाँ से पोइट्री में भी चालू है, तो पोइट्री भी अब जल्दी खत्म हो जाएगी, इंग्लिश ग्रामर भी चालू है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है। अगर आपको ऐसे वीडियोस और चाहिए, ठीक है, अगर अच्छा लगता है, हम अच्छे से आपको समझा पाए, तो वो आप हमें नीचे कमेंट करके बताइएगा, ऐसा वीडियोस आपको सही पसंद आता है या क्या कैसे है, ठीक है। अगर नए हैं तो आप हमें ज़रूर से बताइएगा, पुराने स्टूडेंट तो ऑलमोस्ट बताते ही रहते हैं, फिर भी बता सकते हैं, आ, सही रहता है, आप लोग बताते हैं वो एक अच्छा लगता है। और देन, आ, मतलब जो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, ठीक है, वो भी तो एक बताने का जरिया ही हुआ ना कि आपको ये वीडियो पसंद आया, तो ऑब्वियसली आप लाइक कर सकते हैं, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज के इस क्लास में बस इतना ही, हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।